Hello everyone, welcome to the channel eoffice vlog. Recently एक वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि हम e tender website के लिए एज ब्राउज़र का कैसे यूज़ कर सकते हैं। आज की वीडियो में हम देखेंगे कि कई बार जब हम नए digital signature बनवाते हैं किसी एम्प्लॉय के, तो उनको उसकी आईडी के साथ मैप करने में दिक्कत आती है। तो एक तो हम नए digital signature को कैसे मैप कर सकते हैं, और दूसरा अगर हमें कोई नया यूज़र क्रिएट करवाना है तो वो हम कैसे क्रिएट करवा सकते हैं, वो हम देखेंगे आज की वीडियो में। इसके अलावा हम देखेंगे कि अगर आपको एक से ज़्यादा टेंडर करने हैं और सभी के डॉक्यूमेंट सेम हैं तो डिफ़ॉल्ट डॉक्यूमेंट सभी टेंडर्स के लिए हम एक ही बार में कैसे अपलोड कर सकते हैं, और दूसरी चीज़ कि अगर हमें Short Tender कॉल करना है तो Short Tender हम कैसे कॉल कर सकते हैं। सबसे पहले तो अगर आप नया यूज़र क्रिएट करवाना चाहते हैं तो यहाँ पर डाउनलोड्स में जाएं। डाउनलोड्स में जाने के बाद एक फॉर्म मिलेगा आपको, User Creation डाटा शीट। इस फॉर्म को डाउनलोड कर लें। इस फॉर्म को कंप्लीटली फिल करके और साइन एंड स्टैम्प करके आपको e tender हेल्पलाइन पर मेल करना है। ये ईमेल आईडी हर स्टेट के लिए अलग-अलग हो सकती है। अगर आप हरियाणा से हैं तो मैं आपको ईमेल आईडी भी प्रोवाइड करवा दूंगा। वो मैं आपको डायरेक्ट स्क्रीन पर नहीं डाल सकता क्योंकि प्राइवेसी की वजह से यूट्यूब वीडियोज़ को हटा देता है। तो चाहे आप किसी भी स्टेट से हों, आपको ये फॉर्म फिल करके और ईमेल करना है न्यू User Creation के लिए। उसके बाद digital signature आप किसी भी सीए से बनवा सकते हैं। फिर प्रोसेस होता है digital signature को आईडी के साथ मैप करने का। कई बार digital signature इजीली मैप हो जाते हैं, लेकिन कई बार छोटी-छोटी चीज़ों की वजह से प्रॉब्लम आती है हमें मैप करने में। सबसे पहले तो जैसे हमने एज ब्राउज़र में सेटिंग्स की थी etenders की वेबसाइट को इंटरनेट एक्सप्लोरर मोड में ओपन करने के लिए, वैसे ही हम दोबारा से सेटिंग्स में जाएंगे। एज ब्राउज़र में राइट साइड में जो थ्री डॉट है इस पर क्लिक करना है आपको। उसके बाद सेटिंग्स, यहाँ पर डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र पे क्लिक करें। इसमें जाने के बाद जैसे कि हमने e tender website को इंटरनेट एक्सप्लोरर मोड में ओपन करने के लिए ऐड किया था, सेम उसी तरीके से आपने जावा को भी ऐड करना है ताकि जावा रन कर सके और digital signature प्रॉपरली काम कर पाएँ। यहाँ पर मैंने जावा को ऐड कर रखा है। अगर आपने ऐड करना है तो ऐड बटन पे क्लिक करें और यहाँ पर जावा का जो लिंक है H T T P S dot slash slash W W W dot Java dot com, उसको एंटर करके ऐड कर दें तो जावा भी ऐड हो जाएगी इसमें। ऐड करने के बाद अपने ब्राउज़र को दोबारा से रिस्टार्ट करें। कई बार हमें जो प्रॉब्लम आती है वो आती है जावा जो हमने सेटअप किया है, जावा का सॉफ्टवेयर, वो अपडेट हो जाता है तो उसके बाद भी वो काम नहीं करता। तो उसके लिए आप कंट्रोल पैनल में जाएं। कंट्रोल पैनल में जाके अनइंस्टॉल ए प्रोग्राम, और जो पहले से जावा इंस्टॉल है आपके पीसी में उस जावा को अनइंस्टॉल कर दें। अनइंस्टॉल करने के बाद यहाँ पर डाउनलोड्स में ही ये जो जे आर ई एट डाउनलोड है, इस जावा को डाउनलोड करके अपने सिस्टम में इंस्टॉल करें।
जावा के बाद एक सॉफ्टवेयर है जो हमारे digital signature का होता है, जो पुराने digital signature हैं आपके, उसका जो सेटअप है, जैसे ये हाइपर पीकेआई है, इसको अनइंस्टॉल कर दें और दोबारा से जो भी आपका digital signature है उसके जो सॉफ्टवेयर हैं, उसके जो ड्राइवर हैं, उनको इंस्टॉल करें। तो ये दो सॉफ्टवेयर दोबारा से इंस्टॉल करने के बाद दोबारा से कंट्रोल पैनल में जाएं। कंट्रोल पैनल के होम पर जाके क्लॉक एंड रीजन पे क्लिक करें। यहाँ से आपको रीजन सेलेक्ट करना है। रीजन सेलेक्ट करने के बाद जो फॉर्मेट है उसमें इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट सेलेक्ट करें। सिलेक्ट करने के बाद इसको अप्लाई करके ओके कर दें। कई बार रीजन की वजह से भी प्रॉब्लम करता है ये। इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट बात है, जब आपके digital signature को बने हुए 24 घंटे से ज़्यादा का टाइम हो जाएगा तभी ये काम करेंगे ई टेंडर वाली वेबसाइट पर। तो इसलिए 24 घंटे के लिए वेट करें सबसे पहले। उसके बाद लास्ट स्टेप है इंटरनेट ऑप्शंस। सर्च में जाके इंटरनेट ऑप्शन सर्च करें। उसके बाद यहाँ पर कंटेंट है, कंटेंट पे क्लिक करें। कंटेंट में जाके सर्टिफिकेट्स, तो यहाँ पर आप चेक करें कि जो सर्टिफिकेट शो हो रहे हैं वही सर्टिफिकेट हैं जो इनके लिए आपने अप्लाई किया था, जिससे आप लॉगिन करना चाहते हैं। इसके अलावा अगर यहाँ पर किसी और के सिग्नेचर हैं तो उसको यहाँ से आप सिलेक्ट करके रिमूव कर दें। जो digital signature आपने मैप करना है सिर्फ वही शो होना चाहिए यहाँ पर। तो ये सारी सेटिंग्स करने के बाद फिर ई टेंडर वाली वेबसाइट पर लॉगिन करें। आईडी पासवर्ड एंटर करने के बाद कैप्चा एंटर करके प्रोसीड करें। इसके बाद यहाँ पर मैपिंग का ऑप्शन आपको शो हो जाएगा। यहाँ पर साइनिंग सर्टिफिकेट पे क्लिक करना है आपको। अगर जावा अपडेट करने के लिए ऑप्शन मांगे तो उसको अभी अपडेट ना करें, लेटर पे क्लिक करें। इसके बाद यहाँ से जो भी digital signature हैं जो आपको मैप करने हैं उस digital signature को सिलेक्ट करके ओके पे क्लिक करें। इसके बाद आपके साइनिंग के लिए जो सर्टिफिकेट है वो मैप हो जाएंगे। ये मैप होने के बाद एनसिफरमेंट सर्टिफिकेट पे क्लिक करें। इसके बाद आपको एनक्रिप्शन के लिए जो यूज़ होता है वो सर्टिफिकेट भी आपको मैप करना है। जब आप नया digital signature बनवाएं तो उसके लिए भी ध्यान रखें कि आपको कॉम्बो ही बनवाना है जिसमें साइनिंग और एनक्रिप्शन दोनों हो। अगर आप सिर्फ साइनिंग के लिए बनवा देंगे तो ई टेंडर वाली वेबसाइट पर वो यूजफुल नहीं होगा। तो इसके लिए ये जो एनसिफरमेंट सर्टिफिकेट है इस पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एनसिफरमेंट के भी सिग्नेचर शो होंगे, उनको सिलेक्ट करें और इसको ओके पे क्लिक करें। तो इस तरीके से आपके digital signature मैप हो जाएंगे। यहाँ पर लिखा हुआ भी आ गया है DSC is enrolled successfully. तो एक बार एनरोल होने के बाद आप लॉगिन कर सकते हैं।
तो ये आपकी आईडी लॉगिन हो चुकी है। इसके अलावा e tender website पर जो हम डॉक्यूमेंट्स अपलोड करते हैं, नोटिस इनवाइटिंग टेंडर और या फिर वर्क डॉक्यूमेंट्स, तो उन वो भी हम अगर आपको कई टेंडर करने हैं और डॉक्यूमेंट सेम हैं तो एक बार में ही सबको अपलोड कर सकते हैं। उसको अपलोड करने के लिए आपको सबसे ऊपर जाना है ऑर्गेनाइजेशन हायरार्की मास्टर में। इसके बाद एडिट पे क्लिक करें। यहाँ पर सेवन्थ पॉइंट पे है डिपार्टमेंट स्टैंडर्ड डॉक्यूमेंट्स, इस पर क्लिक करें। तो यहाँ जैसे मैंने कुछ डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर रखे हैं, इसी तरीके से आपको अगर और डॉक्यूमेंट अपलोड करना है तो अपलोड पे क्लिक करें। जो भी कैटेगरी आपको सिलेक्ट करनी है, बी ओ क्यू है या फिर स्टैंडर्ड डॉक्यूमेंट है, उसको सिलेक्ट करने के बाद फिर टेंडर डॉक्यूमेंट या फिर work item document. Tender document में नोटिस इनवाइटिंग टेंडर आएगा। वर्क आइटम में अगर आप कुछ और अपलोड करना चाहते हैं कोई भी डॉक्यूमेंट तो वो सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद अटैच एज डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करें ताकि जब भी आप कोई टेंडर कॉल करें तो उसमें वो बाय डिफ़ॉल्ट अटैच हो जाए। अगर किसी डॉक्यूमेंट को आप चाहते हैं कि टेंडर क्रिएट करते टाइम आप उसको डिलीट कर सकें तो अटैच एज डिफ़ॉल्ट पे क्लिक ना करें, अदरवाइज़ जब आप टेंडर अपलोड करेंगे तो उस टाइम पर वो डिलीट नहीं होगा। डिस्क्रिप्शन में अगर आप कुछ देना चाहें तो दे सकते हैं, जैसे एन I T। उसके बाद डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करके उसको डिजिटल साइन करें। डिजिटल साइन करने के बाद आपको उसको वेरीफाई करना पड़ेगा, तो वो डॉक्यूमेंट आपको इस तरह से शो हो जाएगा, जैसे ये पहले से चार डॉक्यूमेंट अपलोड हैं। अगर वो वेरीफाइड नहीं है तो यहाँ पर वेरीफाई का ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक करके उसको वेरीफाई कर लें। तो इस तरीके से आप अपने डिफ़ॉल्ट डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं अगर आपको एक से ज़्यादा टेंडर करनी है तो। अगर आप किसी डॉक्यूमेंट को डिलीट करना चाहें तो इनको सिलेक्ट करके डिलीट भी कर सकते हैं। उसके बाद जो बिड ओपनर्स होते हैं उसका ऑप्शन होता है एक टेंडर को कॉल करने के लिए। तो ट्वेल्थ पॉइंट है जो, उस पर डिफ़ॉल्ट बिड ओपनर्स हैं, इस पर क्लिक करें। तो यहाँ पर कुछ बिड ओपनर्स हैं जो मैंने ऐड कर रखे हैं पहले से ही। अगर आप इनमें से किसी को हटाना चाहते हैं तो उसको सिलेक्ट करके डिलीट कर सकते हैं। अगर आपको किसी और को ऐड करना है तो ऊपर ये जो ऑप्शंस हैं इसमें से एक ऑप्शन है bid openers on same level in organisation, तो ये सेम लेवल पर जो भी हैं इस पर क्लिक करें। यहाँ पर आपके ऑर्गेनाइजेशन में जितने भी बिड ओपनर होंगे वो शो हो जाएंगे। जिसको भी आपने ऐड करना है उसको सिलेक्ट करके और सेव पे क्लिक करें तो ये बिड ओपनर सेव हो जाएगा। एक बिड ओपन करने के लिए मिनिमम थ्री बिड ओपनर्स तो आपकी आईडी में सेव होने चाहिए। तो ये कुछ सेटिंग्स हैं जो e tender पर हमें काफ़ी यूज़फुल होती हैं। इसके अलावा एक और मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़, जब भी आप टेंडर कॉल करते हैं तो आपने देखा होगा कि टेंडर ओपनिंग डेट और टेंडर क्लोजिंग डेट के बीच में कम से कम पाँच दिन का टाइम होना चाहिए, अदरवाइज़ ये एक्सेप्ट नहीं करता अगर उससे कम टाइम हो तो। तो अगर कभी हमें Short Tender करना पड़ जाए तो उसके लिए क्या करते हैं हम, जो थर्ड पॉइंट है क्रिटिकल डेट्स वैलिडेशन, एक्शन के नीचे जो ये बटन है इस पर क्लिक करेंगे।
यहाँ पर हमें कैलेंडर में डिफ़ॉल्ट कैलेंडर ही रखना है। Second option critical dates template में डिफ़ॉल्ट क्रिटिकल डेट्स की जगह हम Short Tender पे क्लिक करेंगे। वीकली ऑफ में आपको ऑल संडेज ही रखना है। इसके बाद हम इसको सेव कर देंगे। अब जब भी आप टेंडर कॉल करेंगे, टेंडर कॉल करने का प्रोसेस सेम रहेगा, लेकिन जो पाँच दिन का टाइम पीरियड ये दिखाता था अब नहीं दिखाएगा। अब अब आप Short Tender एक दिन के अंदर भी कॉल कर सकते हैं। तो कई बार हमें Short Tender कॉल करने की ज़रूरत पड़ती है, तो उसके लिए ये सेटिंग है। इसके अलावा भी अगर आप और कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट करके बताएं या फिर ईमेल करें eofficevlog@gmail.com पर। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं किसी यूजफुल वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।